इस वीडियो में हम long bullish candle और इस long bearish candle को treat करने का एक different तरीका आपको बताएंगे जो कि आपके trading में काफी helpful होगा और आप जिससे trading में काफी success हो सकते हैं तो देखिए हम आ गए हैं bank nifty के chart पर यहां पर इस तरह के candle को ढूरना देखिए यह सारा normal candle है यह candle है जो कि एक बहुती long bearish candle है आपको इस candle का जो high है उसको mark कर लेना जब bearish candle होगा उसके high को mark करेंगे जब bullish candle होगा लोग को mark करेंगे यह जो high है अब यह resistance का काम करेगा जब त यहां तक market bullish नहीं होगा और देखिए market केतने दिनों तक इसके नीचे trade किया है यहां पर इसको cross किया लेकिन closing आ करके नीचे ही दिया फेर देखिए नीचे trade किया फिर यहां पर जाकर कि यहां पर इस resistance को यह break किया और फिर देखिए प्राइस ऊपर चला गया जैसे इसके high को okay काफिए दिना के इस तार है पिछे चलते हैं पर पीछे चलते हैं पेचे चलते हैं यहां पाया है एक बुली कर लेंगे प्लेकर का कロ स्केंडल का बेरिस केंडल का हाइए पर काफिस दिनों तक और इस न को यह से ब्रेक किया फिर जाकर किसके के रिजन आया फिर से एक बुलिस लॉंग केंडल बनाया और कि यह जो लॉंग बुलिस केंडल यहाँ बना था इसके भी लोको ब्रेक नहीं अगले दिन काफी गैप डाउन ओपिन हुआ लेकिन इसके लोको ब्रेक नहीं किया और प्राइस देखिए इसके ऊपर चला गया तो आप इस लॉंग बुलिस केंडल से और लॉंग बेरिस केंडल से भी ट्रेन को पहचान सकते हैं कि ट्रेन अभी क्या है और इसके लोको ब्रेक करेगा बुलिस केंडल को तो ट्रेन बेरिस हो जाएगा और वही जब यह लॉंग बेरिस केंडल होगा उसके हाई को ब्रेक पुल बैक लिया लेकिन इसके हाई को क्रॉस नहीं किया मतलब ट्रेंड अभी डाउन है और टेंड देखे नीचे चलता चला गया फिर यहाँ पर एक बेरी स्केंडल बना था इसके मतलब यहाँ पर हाई को हम मार्क कर देंगे जब तक प्राइस इसके उपर ने जाएगा तब मार्केट बुलिस नहीं हो सकता वहीं जब लॉंग बुलिस कैंडल होगा जब तक इसके लोह को ब्रेक ना कर दे तब तक मार्केट भीरी सब्सक्राइब कर लिजिए गा